बनाओ ही ना तो।
भारतीय संस्कृति इतनी दमदार है, इतनी मजबूत है, इतना रोचक है कि इसकी एक एक बात में दम है। उन्हीं में से एक है हमारे यहाँ दिवाली के दूसरे दिन गोवर्धन पूजा का महत्व है। इसके पीछे की कहानी हमने आपको कल वीडियो में बताई थी कि गोवर्धन पर्वत को भगवान श्री कृष्ण ने उठाया था और इन्द्र का अहंकार तोड़ा था। ये ये उसका एक महत्व है। और भगवान श्री कृष्ण या परमात्मा या हम जिनको जिन नाम से भी पुकारें, वो अपने भक्तों का अहंकार कभी बढ़ने नहीं देते। गोवर्धन की पूजा भारत में होती है, खास तौर से ब्रज के आसपास, यूपी में तो संपूर्ण यूपी में, एमपी में भी। और उसके बाद में इस तरह से इस गोबर को, इसके जिसको थापले कहेंगे या वो कहेंगे, और फिर एक इसका और महत्व है कि इसको हम एक साल तक रखते हैं संभाल के। <clears throat> गोवर्धन महाराज की, गिरिराज महाराज की या भगवान श्री कृष्ण की एक ऊर्जा होती है इसमें। और फिर जब भी कोई शुभ कार्य होते हैं, खास तौर से कोई हवन आदि, कोई शुभ कार्य, उसमें इसके छाने का उपयोग लेते हैं। अब ये ये बिल्कुल सच है कि गाय का गोबर ही होना चाहिए, या यूं कहें कि गोबर गाय का ही होता है। उसमें इतने गुण होते हैं। मैंने कल इसको अनुभव किया। ये देवनगरी सिरोही है और सिरोही में हम पिछले कुछ सालों से गोवर्धन जी की पूजा करते हैं। हालांकि ये गुजरात बॉर्डर है, राजस्थान का ये छोर है, तो यहाँ कुछ अलग रिवाज है। यहाँ दूसरे दिन मनाते तो हैं, लेकिन गोवर्धन की पूजा को एक अलग ढंग से, या जिसको राम राम सा के नाम में इसको मनाते हैं। मैं आपको इस मूल विषय पर आता हूँ, गोबर का क्या महत्व है। ये इसके जिसको पंचगव्य कहते हैं, उस पंचगव्य में उस पंचगव्य में गोबर की महत्व है। अगर इसको हम सामान्य रूप से कहें तो इसकी खाद का ज़मीन की उर्वरा शक्ति को बढ़ाती है। इसमें स्किन डिजीज को ठीक करने की सामर्थ्य होती है। ये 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 बिल्कुल पक्की बात है। एक साथ ही बना लो सारे। इसमें स्किन डिजीज को ठीक करने की सामर्थ्य होती है, कई तरह की एलर्जी। लेकिन अब इसको आजकल के पढ़े लिखे लोग इसको अगर नहीं महत्व समझें तो फिर अलग कहानी है। लेकिन प्राकृतिक चिकित्सा में गोबर का महत्व है। हमने कल पूजन किया और इसका विधि विधान से विसर्जन किया और आज इनके उपले थेप रहे हैं। <clears throat> ये घर में ही थेप रहे हैं, घर की छत पे ही थेप रहे हैं। ये शंकर कॉलोनी है, राधिका फर्स्ट भी कहते हैं इसको। ये सिरोही का एक खूबसूरत क्षेत्र भी है, डेवलपिंग है। लेकिन यहाँ की खूबसूरती का एक मैं और बता दूं कि किसी भी शहर में अगर कोई ऐसी खाली स्थान हो या खेत हो और उस खेत में तरोताज़ा सब्जी मिलती हो तो इसका कहना क्या साहब। ये ये शंकर कॉलोनी रूप शंकरपुरी नाम है, अनेक अनेक नाम है। महादेव के जिस तरह से अनेक नाम होते हैं, हमने इस कॉलोनी के भी कई नाम रखे हैं। हमारे यहाँ के जो भी मित्र हैं, यहाँ जो लोग रहते हैं, हालांकि ये अभी डेवलपिंग कॉलोनी है। सामने आदर्श नगर है, ये सिरनवा की पहाड़ियाँ हैं और सूर्य नारायण भगवान अपनी छटा को बिखेर रहे हैं। और एक और हमने यहाँ श्री धौलागढ़ मैया का झंडा और ओम का झंडा, पतंजलि का झंडा भी हमने यहाँ फहरा रखा है। ये प्रभु की कृपा होनी चाहिए, बस हमारा सकारात्मक रवैया होना चाहिए। अब एक सवाल आता है, क्योंकि दुर्भाग्य से हम गाय नहीं रखते या नहीं रख पा रहे। ये गोबर हमारे एक हमारे आदरणीय भाई साहब जिनके यहाँ पे साठ सत्तर गाय हैं, पंकज जी गांधी साहब, हम हर साल वहाँ से गोबर लाते हैं दिवाली के दिन और गोवर्धन जी बनाते हैं दूसरे दिन, दिवाली के दूसरे दिन, और उसके बाद पूजन करते हैं। तो पूजन का एक महत्व है, बहुत अच्छा सा महत्व है। लेकिन मुझे इस बात का गर्व है कि हम गांव की संस्कृति से जुड़े हैं। हमको इस बात का फक्र है कि हम गांव की संस्कृति को जानते हैं, गांव की संस्कृति को, गाय की संस्कृति को, गोबर की संस्कृति को जानते हैं। लेकिन गोबर का कोई अगर कोई इस रूप में कहे कि भाई देखिए देखिए ये ये देखिए ये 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 इसकी कोई जिसको ये देखिए, ये बहुत आत्मीयता से, बहुत जिसको कहे कि मनोयोग से, बहुत उत्साह से इस आनंद को। और देखिए, जीवन में जब भी कोई आनंद के अवसर मिले ना तो उसको छोड़ना नहीं चाहिए। ये ये हमारी चाणक्य नीति भी कहती है और आनंद लिया जा सकता है। आनंद आप कदम कदम पे आनंद की तो कई लोग कहते हैं कि बरसात होती है, लेकिन हम उस आनंद को हल्के में ले जाते हैं। ये देखिए, ये इस तरह से संभवतः ग्यारह बनाएंगे या पंद्रह बनाएंगे या इक्कीस बनाएंगे, इस तरह के हम ये बना रहे हैं। हमारा देखिए, ये ये क्या कर रहे हैं जी आप? हंसते हंसते बता दो, कोई बात नहीं। ये ऐसे ऐसे गोवर्धन जी के बाद में दूसरे दिन करते हैं ये ऐसा?
जी।
हाँ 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 हाँ। चलिए, बहुत अच्छा। देखो, हर चीज़ में आनंद तो होना चाहिए।